आप सबको नमस्कार। सर्वप्रथम इस धरा को नमन करती हूँ। आम्बेकर जी और यहाँ उपस्थित तमाम लोगों ने मेरा नाम चुना। मैं ये सोच सोच कर अभिभूत हूँ। मैं किस्मत वाली हूँ कि आप लोगों के समक्ष हूँ, आप लोगों के सामने हूँ और अपने दिल की बात कह पा रही हूँ। वैसे तो बीच में वो स्क्रीन की छाया होती है, वो पर्दा होता है, आज वो पर्दा भी हट गया है, तो और ज्यादा प्रसन्न हूँ कि आपकी आंखों में आंखें डालकर सच कह पाऊंगी। मैंने पूछा मुझे क्या कहना है, तो मुझे कहा गया बस कह दो। तो मैंने कहा कोई विषय है? तो कि जो आप चुन लो वो विषय है। तो मैंने चुन लिया वसुधा का कल्याण। मैंने चुन लिया कि इस धरा का कल्याण। विषय अगर ये है तो कोई विचारधारा ले आए, चांद ले आए, सूरज ले आए, अगर देश प्रेम सर्वोपरि है तो फिर सब कबूल है, सब चल जाएगा। कोई विषय चल जाएगा, कोई समाज चल जाएगा, कोई धर्म चल जाएगा, कोई पंथ चल जाएगा, कोई लिंग चल जाएगा। अगर देश प्रेम है तो सब चल जाएगा। और ये मैंने कहीं और नहीं, इसी जमीन पर, हिंदुस्तान में, भारत में, हर आंखों में देखा है, उसे महसूस किया है और वही काम मैं स्क्रीन पर भी करने की कोशिश करती हूँ। लोग कहते हैं आप, आप, आप कहते वक्त सोचती नहीं है, तो मैं कहती हूँ सोचती हूँ, इसीलिए कह पाती हूँ। और सोचती ये हूँ कि अगर आज मैं रुक गई तो फिर मेरे बच्चे रुक जाएंगे, मेरे बच्चों के बच्चे रुक जाएंगे। तो जो गलत है कह दो और जो सच है फख्र से कह दो कि ये सच है। और यही मेरी कोशिश भी रहती है। और इतना प्यार, इतना प्रेम मुझे मिलता है कि फिर मुझे पलट कर देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। और ये आप लोगों का सम्मान है। आज जिस कार्यक्रम में मैं उपस्थित हूँ, मुझे याद है स्कूल में जब छोटी थी, पांचवी कक्षा में रही होंगी, तो हिंदी की मेरी बड़ी स्ट्रिक्ट सी टीचर थी। तो उन्होंने देवऋषि नारद जी के बारे में एक कहानी मुझे सुनाई, बच्चों को सुनाई, और वो कहानी मैं चाहती हूँ कि आपके समक्ष भी रखूं। तो नारद जी तो आज तो क्या वाईफाई है, क्या फाइव जी है, क्या फोर जी है, नारद जी ने तो उसका इस्तेमाल बहुत पहले ही कर लिया था।
प्लेन व्लेन की ज़रूरत नहीं थी, वो टेलीपोर्ट करते थे, तीनों लोकों में जाकर अपनी बात कहते थे। तो कहानी ये शुरू होती है कि नारद मुनि अपने अंदाज में स्वर्ग लोक में घूम रहे थे, नारायण नारायण कहते हुए। तो अचानक उनको कुछ सूझी तो उन्होंने भगवान का रुख किया और भगवान से कहा, आपसे एक प्रश्न पूछूँ? तो भगवान ने कहा, पूछो। ये जानते तो थे कि नारद जी के मुँह से निकल रहा है तो पंगा तो होगा, लेकिन पूछो, उन्होंने कहा। तो उन्होंने कहा, भगवान ये बताइए कि आपका सबसे प्रिय कौन है, आपके हृदय में कौन वास करता है, कौन है जो जिससे आप बेइंतहा प्रेम करते हैं, स्नेह करते हैं। तो भगवान मुस्कुराए और उन्होंने पृथ्वी की ओर देखा और वहाँ इंसानों का टोला था, इंसानों की बस्ती थी, कोई किसी काम में लगा हुआ था, कोई लकड़ी काट रहा था, कोई खेती कर रहा था, कोई अपने हिसाब का जो उस वक्त काम था वो कर रहा था, कोई महिला खाना बना रही थी। तो प्रभु मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि ये मेरे दिल में वास करते हैं, इनसे मुझे बड़ा स्नेह है। तो नारद जी को बड़ा गुस्सा आया, तो उन्होंने कहा कि आप मनुष्य की बात कर रहे हैं? तो प्रभु मुस्कुराए और प्रभु ने कहा, मनुष्य की बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, अरे नारायण नारायण मैं करता फिरता हूँ, ऐसा कोई पल, ऐसा कोई वक्त नहीं गुजरता कि मेरे मुख से नारायण नारायण ना, ना निकले, और आपको प्रस, प्रसन्न करता है मनुष्य, आपको पसंद आता है मनुष्य, आपका स्नेह मनुष्य से। तो प्रभु फिर मुस्कुराए, उनकी अपनी लीला। उन्होंने कहा कि इस मनुष्य को मैं छोड़ दूँगा, तुम बस ये मेरा जो इम्तिहान है उसे पास कर लो। तो नारद जी ने बोला, ऐसा कौन सा इम्तिहान है कि मैं पास ना कर पाऊँ? प्रभु आप कहिए करना क्या है। तो प्रभु ने देव ऋषि को कटोरा दिया बड़ा सा और उसे एकदम एज तक दूध में भर दिया और प्रभु ने कहा कि अब इसे तुम तीनों लोकों में लेकर घूमो, पर ध्यान रहे एक बूंद दूध की नीचे ना गिरने पाए।
तो देव ऋषि ने कहा कि अरे ये क्या बड़ी बात हो गई, ये तो मैं चुटकियों में कर दूँगा। तो उन्होंने कहा फिर मिलते हैं। और नारद मुनि जी कटोरा थामे, दूध से भरा लबालब, तीनों लोकों का भ्रमण करके आ गए। प्रभु के सामने पहुँचे, प्रभु मुस्कुराए, कहा लौट आए? तो नारद जी ने तानी हुई भुओं के साथ कहा प्रभु लौट आया, एक भी बूंद ना गिरी? तो उन्होंने कहा ना, एक भी बूंद किसी लोक में ना गिरी। कहा ये तो बहुत ही गजब हो गया, इस बीच तुम मेरा नाम लेना कैसे भूल गए? तो उन्होंने माथा पकड़ा, उन्होंने कहा प्रभु ये तो बड़ी गलती हो गई, मैं सोच रहा था कि दूध ना गिरने पाए, मेरा तो सारा ध्यान दूध के कटोरे पर था, नारायण तो मुख से निकला नहीं। तो प्रभु फिर मुस्कुराए और प्रभु ने कहा इसीलिए मुझे मनुष्य पसंद है, वो जिंदगी की हर तकलीफ से जूझता रहता है, वो हर मुश्किल से हर रोज गुजरता है, उसकी जिंदगी के कटोरे में परेशानियों का दूध लबालब है, लेकिन फिर भी वो मेरा नाम लेना नहीं भूलता है।